नमस्कार दोस्तों, जानते हैं TATA Steel ने अब तक कितनी बार Bonus Shares दिए हैं अपने शेयर होल्डर्स को। दोस्तों, TATA Steel के बारे में हम सब लोग जानते ही हैं। TATA Steel एशिया की first integrated private steel company के रूप में इस्टेब्लिश हुई थी 1907 में, और TATA Steel ने ही इंडिया की फर्स्ट इंडस्ट्रियल सिटी को डेवलप किया है जमशेदपुर में, और आज TATA Steel की गिनती होती है लीडिंग ग्लोबल स्टील कंपनीज में। जानते हैं TATA Steel की प्रेजेंट वैल्यूएशन के बारे में। कंपनी का मार्केट कैप है लगभग एक लाख सोलह हज़ार पाँच सौ करोड़ का। कंपनी के पास कैश, रिजर्व्स एंड सरप्लस हैं seventy three thousand four hundred and seventeen crore के और डेट है forty one thousand five hundred and fourteen crore का। ये है TATA Steel का शेयर होल्डिंग पैटर्न। कंपनी के प्रमोटर्स टाटा सन्स के पास है thirty four point four one percent share holding, F P I के पास है eighteen point five six percent, D I A के पास है twenty five point four one percent और अदर्स के पास है twenty one point six two percent share holding. और ये है TATA Steel की Bonus Shares History. कंपनी ने अब तक छः बार Bonus Shares और एक बार स्टॉक स्प्लिट किया है। यहाँ पर इस टेबल में आप इसकी डिटेल देख सकते हो। पहला बोनस शेयर 1954 में वन एस टू वन की रेशो से, दूसरा 59 में वन एस टू फाइव की रेशो से, तीसरा 67 में टू एस टू फाइव की रेशो से, चौथा 81 में टू एस टू फाइव की रेशो से, फिर 87 में टू एस टू फाइव की रेशो से, फिर 96 में स्टॉक स्प्लिट हुआ फेस वैल्यू 100 टू फेस वैल्यू 10 में, और फिर अंत में 2004 में बोनस दिया वन एस टू टू की रेशो में। और ये है TATA Steel का स्टॉक प्राइस चार्ट साल 2000 से लेकर अब तक का। आप इस स्टॉक प्राइस चार्ट में देख सकते हो, यहाँ पर 2002 में कंपनी ने Bonus Shares दिए वन एस टू टू की रेशो में, और उसके बाद कंपनी के स्टॉक प्राइस में काफ़ी उतार चढ़ाव देखे गए काफ़ी सालों तक, और पिछले एक साल में कंपनी के स्टॉक प्राइस में काफ़ी तेज़ी से ग्रोथ आई है। और ये है TATA Steel का पिछले पाँच क्वार्टर्स का रेवेन्यू ग्रोथ चार्ट। आप इसमें देखोगे पिछले लगातार तीन क्वार्टर में कंपनी के रेवेन्यू में तेज़ी से ग्रोथ आई है। और अगर हम TATA Steel के रिटर्न्स की बात करें और साल 2020 में अगर किसी छोटे इन्वेस्टर ने TATA Steel के सिर्फ 100 शेयर्स में इन्वेस्टमेंट की तो उसका इन्वेस्टमेंट अमाउंट था केवल तीस हज़ार रुपये, और प्रेजेंट में उन 100 शेयर्स की मार्केट वैल्यू है लगभग एक लाख चार हज़ार रुपये। इसके अलावा TATA Steel ने हर साल अपने शेयर होल्डर्स को अच्छा डिविडेंड भी दिया है। आप इस टेबल के लास्ट कॉलम में TATA Steel का पर शेयर डिविडेंड हर साल का देख सकते हो, और TATA Steel की डिविडेंड यील्ड बहुत ही अच्छी है। तो दोस्तों, Tata Steel leading global steel companies में से एक है और TATA Steel की डिविडेंड यील्ड बहुत ही अच्छी है। TATA Steel के पास है ह्यूज स्कोप भविष्य में ग्रो करने का, क्योंकि इंडिया में पर कैपिटा स्टील कंजप्शन अभी बहुत कम है, जो कि भविष्य में तेज़ी से ग्रो करने वाली है, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर, कंस्ट्रक्शन, ऑटोमोबाइल और रेलवे सेक्टर्स में तेज़ी से स्टील की डिमांड बढ़ रही है।
दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और अपनी इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी नहीं किया है तो। धन्यवाद। जय हिंद।